हेलो दोस्तों, SUCHANA WALA में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पीजीटी भर्ती के बारे में, जिसमें क्या बताया गया है, असिस्टेंट प्रोफेसर स्तर का जो लेवल है वो इंक्लूड कर दिया गया है। अब इसके लिए आपको क्या करनी पड़ेगी, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। शिकायत पहुंची तो फाइन आर्ट के असिस्टेंट प्रोफेसर का सिलेबस एचपीसीएस ने, HPSC जो हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन है उसने वो वेबसाइट से हटा दिया था। पूरी न्यूज़ मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ क्या है। अभी जो कृषि के एसडीओ, कृषि विभाग का जो एसडीओ की भर्ती हुई थी उस पर काफ़ी पब्लिक कमीशन है वो चर्चा में रहा है। इसमें क्या बात बोला, बताया गया है, क्योंकि पीजीटी की भर्ती परीक्षा सिलेबस कॉलेज कैडर के असिस्टेंट प्रोफेसर स्तर का रहेगा। कमीशन की ओर से नया सिलेबस तैयार करने के बजाय पूर्व के असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती हुई थी वही कॉपी पेस्ट करके डाल दिया है। तो अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो आप ये समझ लेना भी जो लेवल है वो काफ़ी हार्ड होने वाला है। अब फिजिकल जो इसके अलावा फिजिकल एजुकेशन पीजीटी का सिलेबस भी असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती की ही कॉपी पेस्ट किया गया है। ऐसे में युवाओं ने कहा है कि एक तरफ 40 से 50% क्वालिफाई मार्क्स, दूसरी तरफ नेगेटिव मार्किंग और अब असिस्टेंट प्रोफेसर का सिलेबस उन आने के लिए बड़ी मुश्किलें होगी। तो ये समझ लो सिर्फ मुश्किलें ही पैदा होने वाली है अगर आप अच्छे से तैयारी नहीं कर रहे हो। अगर आपने पीजीटी का सिलेबस नहीं देखा तो अच्छे से सिलेबस देख लेना, क्योंकि असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती के मुकाबले ही वो सिलेबस दिया गया है। HPSC की वेबसाइट पे सारा कुछ दिया हुआ है, अब वहाँ से देख लेना। अब फ़र्क तो ये भी है भाई, जो भर्ती है वो हो तो रही है, पर जो उनमें फ़र्क कितना है, योग्यता और वेतन में भी कितना फ़र्क है। एमए में 50% के साथ बीएड हो, डिग्री उच्च टेट होना अनिवार्य है। असिस्टेंट प्रोफेसर में क्या चाहिए, 55% एमए के लाभ के साथ और एमएड और नेट पास होना अनिवार्य है। ये इतना फ़र्क है। और पीजीटी में जो वेतन है वो 47,600 है और उसमें 57,700 बेसिक सैलरी है। फ़र्क है पर क्वालिफिकेशन अलग-अलग है, फिर भी सिलेबस सेम दे रखा है। इसलिए आप जो भी पढ़ रहे हो तो अपना मेहनत अच्छे से करना शुरू कर दो, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई है। ठीक है जी, okay, thank you so much.